कि नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे कैसे आप पैंट्राइब को वुटेबल बनाते हैं और इस्पेशली विंडू 11 के तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम लोगों को बहुत सारे लोगों को याद है कि आई एस फाइल को कैसे तो हम पैंट्राइब में लेके जाए नहीं तो दुखान पर जाके 200, 300, 400, 500, 1500 रुपे तक भी एट लेती है जैसे कि विंडू 11 दलवाने जाते हैं आप तो अब 1500 रुपे प्राइस सेग्मेंट चल रहा है उसका तो क्यूंकि अभी नहीं नहीं है थोड़ी दिनों के बाद 506 रुपे हो जाएगी तो गैस नॉर्मल आपको क्लिक करना है और आपको डावलोडिंग कैसे करनी है पता चल जाएगा और दोस्तों पहले थोड़ा सा विंडू 11 इंस्टॉलेशन प्रोसेस भी समझना है एक इंपॉर्टन रोल पिले होता है क्योंकि मैं बुटेविल करना से कांगा इस वीडियो में ना कि आपको पूरा विंडू इंस्टॉलेशन तो यहां पर विंडू इंस्टॉल कैसे होगी वोल्डिंग का रहा है तो आप देखते हैं बहुत जादा यूस्फुल रहेगी और दोस्तों चलते हैं आप सीधे मतलब पैंड्राइब को बुटेविल आप्शन पर किस सॉट्वियर से करना है और जैसे कि हम जाते हैं यहां पर दालते हैं रिफ्यूस तो ऐसी ही फॉलो करने है आपको इस्टैप आप गूगल पर दालते हैं तब भी मैं मैं माइकोसाउट बिंग का यूज कर रहा हूँ तो यहां पर ऑफिशल वेबसाइट डिख्या रहा है इसे ओपन करना है और इसी त तो आपको इस तरह करा इंटरफिस देखने के लिए मिलेगा हमने इस एक बात कर सकते हैं आपने शुर्मी वीडियो देखा वगा डाउनलोड करेंगे तब आपको इस तरीके की ISO फाइल देखने के लिए मिल जाएगी यहां पर लिखावा है आनल मास्टर जी विंडू 11 प् तो अभी हम चेक भी कर लेंगे तो यहां पर इस से लोग एरो पर क्लिक कर देंगे तो बहुत सारे हैं और डाउनलोडिंग आप्शन खुल जाते हैं तो आपको इसमें भी विंड़ो 11 मिल पाएंगे मैं बता जाता हूं कैसे तो सबसे पहले यहां पर वह अपने सर्वर पर जाया था रिफ्यूस पर अल्रेडी सारे कुछ पढ़ा होता है तो अभी तक की लेटेस्ट विंड़ो 10 दिखा रहा है तो विंड़ो 10 पर जाएंगे औ और विंड़ो और पर जाएंगे एजुकेशंब नहीं जाना और यहां पर हमें लेंग्जर को इसके बडाइडियन स कंभर पॉक्षं स्टर्ड जयाता है यों कि ममें नहीं जाना है हम दुभारा स्लेक्ट पर जाएंगे जाएंण स्थेलक पर लैक ठीट गंत्स وास人民ích के फ और यहां पर हम कुछ और कर देते तो गुझ और कखा यहां पर चीया मतलब आनन मास्टर जी विन्डो एलेवन एंड प्रो तो यह प्रो वर्षन है और यहां पर जो एंड्राइवर डिफोल्ड ही ज्यादा वैस्ट है जो भी है क्योंकि यहां पर मैं एंटी एफ एस में कर दूँगा तो विन्डो इस्टॉल नहीं हो पाई गया सिस्टम पर क्रियेट एक्टेंडर लेवल आईकॉन फाइल्स और यहां पर हम स्टार्ट करते हैं इस प्रोसेस को यहां पर लिख का रहा है वानिंग और डेटा अब डिवाइज अन्न सब कुछ मतलब विल भी डिस्ट्रॉई है दिलेट हो जाएगा यहां पर हमने डिलेटिंग कर दिय के डिलेटिंग पार्टिशन एंड क्लीन कर दिया यहां पर थोड़ा सा क्लीनिंग टाइम अभी गाइस में बताऊंगा यहां से हमारा आई एसो कॉपी होना शुरू हो गया है तो दूस्तों आपने देखा किस तरीके से मतलब वाउस प्रास्टोर में तस पंद मेंट लग जाते हैं इस प्रोसेस को और अब हमें यहां पर क्लॉस कर दिना है तो जैसे हम अपनी पैंट्रेप को लुक को देखेंगे तो थोड़ा सा चेंज हो चुका होगा तो यहां पे इस तरीके से मतलब विंडो 10 की तरहीं आपको सेम मिलता है और नहीं तर कुछ अलग नहीं मिलता इसका यह आईकॉन भी चेंज जाएगा एक बाप आन ट्राइब करें काल के दुबारा लगाते हैं और दूसरी यहां पर इसका आईकॉन भी आपको अलग देखने के लिए मिलता है तो इसी तरीके से दोस्तों करना है आप इंस्ट्रालेशन मैंने बताया था वीडियो में कि आपको देख रहा है तो वही आप पीछे जाके दुबारा से भी देख सकते हैं या ओपर क्लिक कर आपको वीडियो देखने के लिए मिल जाएगी तो यह वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक जरू कीजिएगा धन्यवाद